नमस्कार, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। मित्रों, आज का हमारा वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक होने वाला है। आप में से जो भी लोग अंग्रेजी अल्फ़ाबेट के F नाम वाले जातक हैं तो उनकी शादी किस उम्र में होगी तो उनका दाम्पत्य जीवन अच्छा होगा, मजबूत होगा, रोमांचक होगा और मधुर होगा। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना चाहिए, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक होने वाला है। सही उम्र में अगर आपकी शादी होती है तो आपका दाम्पत्य जीवन बहुत ज़्यादा सुखमय और शांतिपूर्ण होगा। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक करना चाहिए, उसके बाद Yt_Purushottam को सब्सक्राइब कर देना है और फिर वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। मित्रों, सबसे पहले जानेंगे कि जो भी F नाम वाले जातक होते हैं उनका स्वभाव कैसा होता है, ये लोग आखिर होते कैसे हैं। मित्रों, इस नाम के लोग स्वभाव से बहुत ज़्यादा साहसी होते हैं। इनका जो कॉन्फिडेंस लेवल होता है, जो आत्मविश्वास होता है, वो बहुत ज़्यादा मजबूत होता है। इस नाम के लोग अपने जीवन में किसी भी व्यक्ति से डरते नहीं हैं। इनके सामने में अगर कोई परेशानी आ जाती है, कोई समस्या आती है, तो समस्या का सामना करने में ये सक्षम होते हैं। समस्या को देखकर भाग जाना, समस्या को देखकर घबरा जाना इनका स्वभाव बिल्कुल भी नहीं होता है। ये लोग स्वभाव से बहुत ज़्यादा उग्र होते हैं और महत्वाकांक्षी होते हैं। कोई भी व्यक्ति अगर इनको डराने का प्रयास करता है तो उस व्यक्ति को ये परास्त करते हैं। अपने विरोधियों पर ये विजय प्राप्त करते हैं और अपने जीवन में हमेशा बहुत ज़्यादा उन्नति को प्राप्त करते हैं। इस नाम के लोग बहुत ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं। इनके सामने में अगर बड़ी से बड़ी मुसीबत भी आ जाए तो उसको अपने बुद्धि के दम पे सुलझाने का दम ये लोग रखते हैं। ये लोग कभी भी अपने जीवन में किसी भी हालात में अपने आप को कमज़ोर होने देना पसंद बिल्कुल भी नहीं करते हैं। परंतु इनका स्वभाव जो होता है वो बहुत ज़्यादा आवेश वाला होता है। छोटी मोटी बातों पर ये बहुत ज़्यादा गुस्सा कर जाते हैं और अपने गुस्से के सामने में किसी भी व्यक्ति की बातों को ये सुनते नहीं हैं, समझते नहीं हैं और ऐसे वक्त में इनको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होता है। इस नाम के लोग स्वभाव से बहुत ज़्यादा भावुक होते हैं। कोई भी व्यक्ति अगर इनके सामने में भावना में इनको बहाने का प्रयास करे, इनके सामने में अगर मीठी मीठी बातें करे तो उस व्यक्ति की बातों में ये आ जाते हैं और भावना में बहुत ज़्यादा बह जाते हैं। इस नाम के लोग स्वभाव से बहुत ज़्यादा बेचैनी को प्राप्त करते हैं। इनके अंदर में उत्सुकता बहुत ज़्यादा होती है। अगर कोई भी पॉइंट है तो उसको जानना, उसको समझना ये बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और ये इनकी एक ताकत भी होती है।
लेकिन इनको अपने जीवन में घुटनों की दर्द की परेशानी से गुजरना होता है और घुटनों की दर्द के कारण इनको अपने जीवन में परेशानी का सामना भी बहुत ज़्यादा करना होता है। मित्रों, इस नाम के लोग स्वभाव से बहुत ज़्यादा जिद्दी होते हैं और अपने जिद के सामने में किसी भी व्यक्ति की बातों को, किसी के विचारों को ये सुनते नहीं हैं और अपने जिद के सामने में सिर्फ अपनी बातों को, सिर्फ अपने विचारों को बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं और ऐसे वक्त में इनको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होता है। मित्रों, इस नाम के लोगों की शादी के दृष्टिकोण से जो उम्र अच्छी होती है वो होती है उनतीस और तीस की उम्र। इस उम्र में अगर ये लोग शादी करते हैं तो उनका दाम्पत्य जीवन बहुत ज़्यादा मधुर होता है, मजबूत होता है और इनको अपने जीवन में परेशानी का सामना बिल्कुल भी नहीं करना होता है। तो मित्रों, उम्मीद करता हूँ सारी बातें स्पष्ट हो चुकी होगी और अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।